ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं अजय प्रताप सिंह और हमारा कार्यक्रम विधायक जी चलें गांव की ओर में आज हमारे साथ हैं बदलापुर विधानसभा जिला जौनपुर से विधायक रमेश चंद्र मिश्र जी, जिनसे हम जानेंगे कि गांव की मूलभूत आवश्यकताएं क्या हैं और गांव में क्या चीज़ें ऐसी होनी चाहिए ताकि गांव के लोग अच्छा जीवन जी सकें। विधायक जी, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। विशेषकर धन्यवाद इसलिए कि आपने जो ये पहल शुरू की है कि मैंने देखा है कि आजकल अधिकतर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वाले शहरों में ही घूमते हैं और अब गांव की बात कर रहे हैं। आपके पूरे न्यूज़ चैनल को मैं इसके लिए हृदय से जो है मैं धन्यवाद देता हूँ, पूरी आपकी चैनल पूरी टीम को।
धन्यवाद विधायक जी। विधायक जी, आज मौजूदा समय में जो गांव की स्थिति है वो किसी से छुपी हुई नहीं है। इसका सपना शायद हमारे बुजुर्गों ने कभी देखा नहीं होगा। आज की स्थिति और बुजुर्गों के जो सपनों का गांव था उसमें आप क्या अंतर मानते हैं?
देखिए, ऐसा है, आ, मैं जहाँ तक मानता हूँ, विशेषकर हम लोग का जो एरिया है, हम पूर्वांचल से हम लोग आते हैं और उसमें जो जौनपुर जो ज़िला है वो बहुत ही बड़ा ज़िला है, नौ विधानसभाओं का ज़िला है और जहाँ दो दो सांसद हमारे यहाँ हैं और उसके अलावा हर समाज के हर जात के लोग वहाँ रहते हैं। और अगर मैं देखूँ तो हर पार्टी वहाँ लगभग सभी पार्टियों के वर्चस्व रहे हैं और बड़े-बड़े हमारे यहाँ नेता भी रहे हैं। पंडित दीनदयाल जी हमारे यहाँ चुनाव भी लड़े हैं, केसरीनाथ त्रिपाठी जी हमारे यहाँ चुनाव लड़े हैं और और बहुत सारे नेता हैं। जौनपुर की एक अलग पहचान है। इन विभिन्न विभिन्नताओं में मैंने यह देखा है कि सबसे मूलभूत जो दिक्कतें आती हैं गांव में, जो ग्रामीण अंचल में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम मैंने देखा कि आपसी जो द्वंद्व है, जो ज़मीनी लड़ाइयाँ हैं, ये बहुत ज़्यादा हैं। और मैं इसको अगर मैं ध्यान से अगर इस पर आप पीछे जाइएगा तो मैंने देखा है कि पहले इतनी सुमति थी कि आपस में गांव के झगड़ों को गांव की पंचायत में ही निपटा लिया जाता था, वह थाने पे और वह तहसील में एसडीएम के पास नहीं आता था। आज स्थिति यह है कि भाई भाई से झगड़ा किया तो वो जो है गांव की पंच में अपने बुजुर्गों से बात नहीं करता, वो तुरंत आता है दरोगा से और दरोगा से ही कहता है कि दरोगा जी मेरे भाई को बंद करो, दस हज़ार बीस हज़ार जो लेना हो ले लो और मेरे भाई को जेल में बंद करके उसको लाठियों बरसा कर मेरा ये काम करवा दो।
तो स्थिति कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो पहले में अब में बड़ा आसमान ज़मीन का एक परिवर्तन हो गया है। हमारे बुजुर्गों ने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन ऐसा आएगा कि भाई भाई एक एक बीते ज़मीन के लिए जो है झगड़े करेंगे, मारपीट करेंगे। मैं आपको बताऊं, विकास में सबसे महत्वपूर्ण होता है, हमारी ये सोच है, हमारी सरकार की सोच है। इतनी जनप्रतिनिधि होते हैं, गांव का प्रधान होता है, जिला पंचायत सदस्य होता है, क्षेत्र पंचायत सदस्य होता है, विधायक होता है, इसके साथ साथ सांसद होते हैं, इतनी सारी योजनाएं हैं। हम लोग अगर सब लोग मिलके और सच्चे मन से करें तो मैं समझता हूं कि आ, कोई काम गांव का अछूता नहीं रहेगा। लेकिन अगर हम काम करना भी चाहते हैं तो मैं आपके चैनल के माध्यम से आ, जो हमारे यहाँ की मूलभूत समस्या है मैं इसको आपसे बताना चाहता हूँ कि हम अपने किसी गांव में सड़क अगर बनाना चाहते हैं तो आप विश्वास नहीं कीजिएगा कि एक इंच भी ज़मीन कोई अपना देने को तैयार नहीं है। हम लोग इधर ईंट की सोलिंग लगाते हैं, जब हम दोबारा उस सड़क पर उद्घाटन करने के लिए जाते हैं कि चलो आज सड़क का उद्घाटन करें, तो दुर्भाग्य ऐसा रहता है कि उस सड़क की पटरियों को लोग काट लेते हैं, यहाँ तक कि किनारे की सारे ईंटें गिर जाते हैं। कई सड़कें ऐसी हैं जो जो बीस बीस घर के पूर्वे हैं, हम उस पर काम करना चाहते हैं। मैं बताऊं, अपने विधायक निधि से मैंने लगभग छियालीस सड़कें दिया है। छियालीस सड़कें में जब जेई मौके पर गया तो मौके पर जाने के बाद स्थिति यह बनी कि मात्र 25 सड़कें बन सकती हैं, बाकी सब में कहीं ना कहीं विवाद है। मैं दो चार गांव में भी गया, हमने सोचा कि विवाद खत्म करा दूं, शादी विवाह सुख दुख में लोगों के घर तक गाड़ी जाए। जब मैं विवाद खत्म कराने के लिए गया तो मैंने जब लोगों को बैठाया तो आप विश्वास नहीं कीजिएगा, कहीं आधे फीट का मामला था, कहीं जो है आधे फीट से भी कम का मामला था, और उसके बावजूद भी लोगों को समझाने के बाद भी कोई समझने को तैयार नहीं। एक दो तो मैंने पंचायत हल कराई, लेकिन बहुत सारी ऐसे सड़कें हैं जो मैं पंचायत कराने में, लोगों को समझाने में मुझे ऐसा लगा कि यहाँ विवाद हो जाएगा, मारपीट हो जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं विकास यह अवरुद्ध हो रहा है। उसका सबसे बड़ा कारण है आपसी तनातनी, आपस में वैचारिक मतभेद, आपस में जात गात जात पात का क्लेश और पार्टीवादी, इन सब कारणों से हमारा कहीं ना कहीं पूर्वांचल के विकास में ये सब बाधा पड़ रही है। मैं आपके चैनल के माध्यम से यह निवेदन भी करूंगा, हमारी सरकार, हमारे योगी जी, हमारे सारे सांसद, विधायक जी, हमारे स्वयं प्रधानमंत्री मोदी जी, हम लोगों का लक्ष्य है कि 2019 तक हम एक एक घर में बिजली पहुंचाएं, बिजली 24 घंटा दें। हमारा लक्ष्य है, ये पहले 2022 का लक्ष्य था, अभी हमारी सरकार ने अभी कुछ दिनों में यह परिवर्तन किया है कि हम 2019 तक, चूँकि उत्तर प्रदेश में हमारी सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, तो मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत और प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत गांव-गांव में कोई घर किसी का ना बचने पाए जिसके सर पर छत ना हो। हर गरीब व्यक्ति जो कितने कष्ट में इस बरसात के मौसम में मैंने तो देखा है कि पानी टपकता है, अपने खाट को एक बार उधर ले जाएगा, आगे ले जाएगा, पीछे ले जाएगा, इतनी नरक की ज़िंदगी जीते हैं। और हमारी सरकार ने इस पर ध्यान दिया और जैसा कि मुझे जानकारी जो मिली है कि 2019 में हमारी ये कोशिश रहेगी कि लगभग ऐसे पात्र व्यक्ति जिनको वाकई में आवश्यकता है, जिनके पास कोई भी सहारा नहीं है, उनको हम आवास देने का लक्ष्य रखे हैं, बिजली पहुंचाने का लक्ष्य रखे हैं, हम गांव को ब्लॉक से जोड़ने का लक्ष्य रखे हैं, ब्लॉक को तहसील से जोड़ने का लक्ष्य रखे हैं, तहसील को फोर लेन के माध्यम से हम जिले से जोड़ने का लक्ष्य रखे हैं। हमारी सरकार इन लक्ष्य पर काम कर रही है। और गांव की जो समस्या थी मैंने आपको बताया, ये थोड़ा सा तना तनी और गांव की ये जो वैचारिक मतभेद है, अगर हम इसको समाप्त कर गए बैठ के लोगों को समझा के, तो मैं समझता हूँ जो गांव की पगडंडी है वह पगडंडी भी बहुत ही अच्छी और सुंदर बन जाएगी।
विधायक जी, जैसे आपने कहा कि गांव के मामले पहले गांव में निपट जाते हैं, आज की डेट में थाना तहसील कचहरी हो जाता है।
जी जी
इसके लिए माननीय कल्याण सिंह की सरकार में बानवे में एक गांव को गणराज्य या गांव की सरकार के लिए भी बात की गई थी।
जी।
उस नियम को बीच में जो और सरकारें आ गईं तब की तो कोई बात नहीं, लेकिन अब दोबारा भाजपा की सरकार है तो क्या गांव को गणराज्य बनाने पर विचार होगा?
देखिए, मेरी सरकार बहुत ही दृढ़ संकल्पित है इन सब मुद्दों पर। जैसे तहसील दिवस के अवसर पर इस तरीके के कार्यक्रम तो होते ही हैं, साथ में हमारी सरकार ने अभी मैं आपको जानकारी दूं कि एक जियो जारी किया है कि जितने भी गांव के सेक्रेटरी होते हैं और जितने भी गांव के लेखपाल होते हैं, उनको अपने गांव में, जैसे हमारे यहाँ सेक्रेटरी की कमी है, लेखपाल की कमी है, एक एक सेक्रेटरी के पास बारह बारह गांव का चार्ज है, एक एक लेखपाल के पास सात सात आठ आठ गांव, बीस बीस गांव, पच्चीस पच्चीस गांव है। तो कहीं ना कहीं से आ, उनकी अनुपलब्धता के कारण बहुत सारी ग्रामीण समस्याओं का निदान नहीं हो पाता है। उसी के जरिए मैंने सम, मैंने जो अभी एक गाइडलाइन निकली है, हमने इस पर अधिकारियों से मीटिंग में बात भी किया कि हमारी सरकार अब एक डेट निर्धारित करना चाहती है। अगर कोई सेक्रेटरी के पास सात गांव है तो सातों गांव में अपना ये सोमवार, मंगलवार, बुधवार करके वो डेट निर्धारित कर दे कि इस दिन को मैं फला गांव में रहूँगा, इतने बजे से इतने बजे तक फला गांव में रहूँगा। उसकी पूरी सूचना वो जो है ब्लॉक पर बाकायदे एक साइन बोर्ड रहेगा, उस पर बाकायदे लिखा रहेगा कि इस टाइम पर इस वो कर्मचारी वहाँ मौजूद रहेगा। अब इसकी जांच हमारे जो खंड विकास अधिकारी होते हैं वो भी करेंगे, उच्च अधिकारी भी करेंगे, जनप्रतिनिधि भी करेंगे। अगर वहाँ पर वह कर्मचारी नहीं पाया जाएगा तो उसके ऊपर कठोर कार्रवाई हो जाएगी। इसी तरीके से अन्य विभागों के लिए भी इस तरीके से हम लोगों ने एक स्वरूप बनाया है। अभी मैं आपको बताऊं, जिलाधिकारियों को भी निर्देश दिया गया है सरकार की तरफ से कि जिलाधिकारी भी गांव में जाएं और गांव की समस्या में गांव में जाकर के उसका निस्तारण करें। हमारे संगठन ने भी हम लोगों को कहा है कि आप लोग जो है गांव में जाके प्रवास करिए। जब आप गांव में प्रवास करेंगे तो गांव की समस्या, जब एक रात आप गांव में बिताएंगे, उस गांव में एक एक गांव करके रहिए, तो आपको वहाँ की मूलभूत समस्याएं, अब हम लोग जाते हैं कोई कार्यक्रम में गए, बहुत ज़्यादा पब्लिक रहती है, कोई अपनी बात कह पाता है, कोई नहीं कह पाता, मेरे पास शॉर्ट टाइम रहता है, फिर दूसरे कार्यक्रम में जाना रहता है। अगर हम लोग एक रात एक गाँव में बिताएंगे और कोशिश हम लोग की रहेगी कि उसमें अधिकारियों को भी बुलाएंगे, तो मैं समझता हूँ जो कल्याण सिंह जी का सपना था और हमारे योगी जी का भी सपना वही है, भारतीय जनता पार्टी का ही सपना है, पंडित दीनदयाल जी का ही सपना है। उनका था कि अंत्योदय में जो जो भी अंत्योदय कार्डधारी है या अंत्योदय जो सबसे निचले पायदान पर है, हम उनको ऊपर करने का काम करें। हम उस लक्ष्य पर काम कर रहे हैं और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि हमारी सरकार आने वाले समय में उस लक्ष्य को प्राप्त करेगी। और आपका जो कहना है कि गांव में ही गणराज्य की जो है एक स्थापना हो, वह जरूर साकार होगा।
जैसे विधायक जी, गांव की सरकार बीडीसी मेंबर और जिला पंचायत के सदस्य ग्राम प्रधान करके होते हैं, इनकी एक साल में कम से कम दो बार मीटिंग होना आवश्यक बताया जाता है, लेकिन इनके पास पंचायत घर बहुत सी जगह पर नहीं।
देखिए ऐसा है, अभी मैं आपको जानकारी दे दूं कि एक नरेगा के माध्यम से भी और चौदहवें वित्त के भी माध्यम से हमारी सरकार ने इस पर काम करना शुरू किया है। जहाँ भी पंचायत भवन नहीं है, हम पंचायत भवन का निर्माण करेंगे। पंद्रह साल से तो हम लोग सरकार से बाहर रहे हैं, ये तो सपा बसपा वालों ने ऐसा कंगाल करके रखा है, तो उनका तो बजट बजट जो है वो देश के, वो प्रदेश के लिए नहीं बनता था, उनका बजट अपनी जेब के लिए बनता था कि कौन सा ऐसा हम योजना लाएं जिससे कि हमारे जेब में धन ज़्यादा से ज़्यादा जाए। तो हमारी सरकार काम कर रही है। आंगनबाड़ी हम लोग अभी अभी कम से कम मैं अपने ब्लॉक में ही अपनी विधानसभा मैंने 26 आंगनबाड़ी का अभी मैंने उद्घाटन किया और अभी कई और लगभग 15-20 अभी आंगनबाड़ी केंद्र हमारे यहाँ बन रहे हैं। कई पंचायत भवन का भी प्रस्ताव हमारे पास आया है, हम इस पर भी काम करेंगे, आंगनबाड़ी पर काम करेंगे, पंचायत भवन पर काम करेंगे। जो मूलभूत है, जो गांव में जो है ग्रामीण अंचल पर स्वास्थ्य सेवा बहाल करने के लिए छोटे छोटे केंद्र भी हम स्वास्थ्य के खोलेंगे, बारात घर का भी निर्माण करेंगे, जिससे कि एक एक सेंटर हो गांव के लोगों को, कहीं जो गरीब व्यक्ति हो उसको जो है उस बारात घर में अपने बच्चियों की शादी भी कर सके। हम ऐसा काम करने पे हैं। अभी मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह हो रहा है, आपने देखा ही होगा। हमारे यहाँ भी 121 जोड़े की शादियाँ हुई। हमारी सरकार वो भी काम कर रही है, बीस हज़ार उनके खाते में, पंद्रह हज़ार का सामान और पूरे सामूहिक ढंग से शादी विवाह करने का सारा खर्च हमारी सरकार दे रही है। हम कर रहे हैं। अब तो ग्यारह महीने हुए हैं, तो आपको लगेगा कि नहीं, जो जो आप आपके मन में होगा, जो आपकी विचारधाराएं होंगी, और हम उससे ज़्यादा बड़ी विचारधारा हमारे जो पंडित दीन दीनदयाल जी थे उनकी थी, हम उस पर काम कर रहे हैं। आपको परिवर्तन दिखेगा, एक आध साल में आपको बहुत बड़ा परिवर्तन दिखाई पड़ेगा।
विधायक जी, माना जाता है कि देश के विकास का रास्ता गांव से ही होकर जाता है और इस बात को हर आदमी मानता है, चाहे वो किसी भी ओहदे पे हो या किसी कुर्सी पे हो। लेकिन बहुत सारे लोग आज के समय में गांव छोड़कर जाने को मजबूर हो गए थे, उनको रोकने की सरकार की तरफ से क्या ऐसी व्यवस्था होगी ताकि लोग गांव में ही रहें?
देखिए, ऐसा है, खासकर मैं आपको बता दूं कि जो हमारा जौनपुर ज़िला है, आप जब कभी मुंबई में जाएंगे, वहाँ का आप एवरेज अगर देखेंगे तो उत्तर प्रदेश के उत्तर भारतीयों में सबसे ज़्यादा हमारे जौनपुर जनपद की बहुलता है मुंबई में। अब मुंबई में जाकर के, मैं तो मुंबई जाता हूँ, जब मैं जाता हूँ तो बड़े बड़े लोग आयोजन करते हैं, हज़ारों की संख्या में मेरा स्वागत करते हैं। मैंने वहाँ देखा, मैं उनके घर जाता हूँ, झोपड़ी में लोग रहते हैं, नापदान नालियाँ बह रही हैं, वहाँ नालियों के किनारे रहते हैं। तो मैंने जो एक समझने की जो कोशिश किया, उसके पीछे सबसे बड़े कारण ये रहा कि बेरोजगारी, यहाँ पर रोजगार नहीं है। आप सोचिए 22 करोड़ का जो है हमारा ये <laughs> प्रदेश है और इतनी बड़ी आबादी वाला प्रदेश और रोजगार के नाम पर कुछ भी नहीं है और पिछली सरकारों ने रोजगार के नाम पर कुछ किया भी नहीं है। बेरोजगारी भत्ता बांटने का काम किया। आप ये बताओ, ये बेरोजगारी भत्ता बांट के आप ये कोई परमानेंट आपने सोल्यूशन तो निकाला नहीं भाई। अब किसी को मैं अगर कोई अगर पड़ा पैसा, अगर गिरा पैसा आपको सौ रुपये मिल जाए तो पैसा व्यर्थ में ही जाएगा, कभी आप उसका सार्थक उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो एक प्रकार से पिछली सरकार ने जो है उनको एक गिरा हुआ पैसा गिफ्ट के रूप में दिया, उसका उन लोगों ने मिसयूज किया। अब आपको मैं बताऊं कि उन सब कारणों से रोजगार देना न देने के कारण से गांव के लोग पलायन कर गए। हम लोग जब क्षेत्र में जाते हैं तो एक घर छोड़ के दूसरा घर पता लगता है मुंबई है, मुंबई है, मुंबई है। इसकी चिंता हमारे मुख्यमंत्री जी ने किया। अभी आपके यहाँ एक समिट हुई और मैं समझता हूँ कि पूरे देश के बड़े बड़े उद्योगपति मुकेश अंबानी से लेकर के बजाज, टाटा ग्रुप, ऐसा कोई बड़े उद्योगपति में ऐसे कोई थे नहीं। अडानी जी, मैं समझता हूँ बड़े बड़े उद्योगपति आए, स्वयं हमारे प्रधानमंत्री जी आए, हमारे रक्षा मंत्री जी आए, हमारे वित्त मंत्री जी आए, हमारे रेल मिनिस्टर जी आए, हमारे नितिन गडकरी जी जो है परिवहन मंत्री आए। माने मैं कह रहा हूँ कि आप पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर आया और पूरे देश के उद्योगपति आए। उद्योगपति ही नहीं, विश्व के कई देशों के लोग आए। और आप समझिए कि इतना बड़ा समिट मेरे समझ से आपके उत्तर प्रदेश के इतिहास में शायद कभी हुआ ही नहीं था। किसी सरकार ने इसके बारे में सोचा ही नहीं। हमारा भी तो एक साल भी नहीं पूरा हुआ है। एक साल के ही अंदर में हमने उन गरीबों का, उन गांव के लोगों का जो पलायन कर रहे हैं, जो हमारे प्रदेश को छोड़ करके मुंबई और दिल्ली जाने के मजबूर हैं, सिर्फ उनके लिए हमारी सरकार ने चार दशमलव अट्ठाईस लाख करोड़ का एम you sign कराया।
आप बताइए, सोचिए, ये जो कॉरिडोर बन रहा है रक्षा मंत्रालय की तरफ से बुंदेलखंड में, हमारे पूर्वांचल में, बनारस में कई फैक्ट्रियां लग रही हैं। आप सोचो कितने रोजगार इससे मिलेंगे। हमारी सरकार का लक्ष्य है कि हम एक दो साल के अंदर में ही कम से कम दस लाख नौकरियां देंगे। जब हम दस लाख नौकरियां देंगे तो हमारा कोई भी भाई जो है उसको मुंबई में जाके नापदान के गटर के बगल में रहना नहीं पड़ेगा, उसको गंदगी में जीना नहीं पड़ेगा, किसी की जो है जो है उसको बंदगी नहीं करनी पड़ेगी। वह स्वतंत्र होकर अपने गांव में अपने घर में रह करके अपने बूढ़े माँ बाप की सेवा करते हुए वो जो है अपनी आजीविका चला सकता है, अपने परिवार में रह के अपने परिवार का लालन पालन कर सकता है। ये हमारी सरकार काम करने जा रही है। इससे हमारा ये लक्ष्य बहुत बड़ा पूरा होगा और पलायन बंद होगा।
विधायक जी, अभी सरकार ने एनसीईआरटी वगैरह प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूलों में इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई शुरू करने की बात कही है, लेकिन प्राइमरी स्कूल में केवल इंग्लिश की किताबों की नहीं, उसमें शिक्षकों की भी ज़रूरत है और दूसरा जो पब्लिक स्कूलों का इंफ्रास्ट्रक्चर है उस तरह का करने पे भी सरकार कोई विचार कर रही है।
देखिए, ऐसा है, अभी सरकार ने ये लक्ष्य रखा है कि हमको जो है ब्लॉक स्तर पे एक ब्लॉक में पाँच गांव, छः गांव, छः विद्यालय हमको इंग्लिश मीडियम के करने हैं। अब उसमें ये बात सही आपने कहा कि शिक्षक की कमी है और उन शिक्षकों की कमी के नाते अभी हम लोगों ने गांव जो है निर्धारित भी नहीं कर पाए हैं, क्योंकि हमारी अभी कुछ ही दिन पहले जो है बेसिक शिक्षा अधिकारी से बात हुई, हमने उनसे जानना चाहा कि कौन-कौन से आपने विद्यालय लिए हैं इंग्लिश मीडियम के लिए, तो उन्होंने बड़ा स्पष्ट कहा कि सर सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि हमारे पास जो है इंग्लिश के शिक्षक नहीं हैं, लेकिन कुछ शिक्षक हैं उनका हम ले रहे हैं कि आ, कि कौन-कौन शिक्षक इंग्लिश के टीचर हैं। हम एक सूची तैयार कर रहे हैं। सूची तैयार करने के बाद जो शिक्षकों की कमी होगी उसको हम शासन स्तर पर भेजेंगे। और जैसा कि मेरा बेसिक शिक्षा मंत्री से भी इस मुद्दे पर बात हुआ था, तो उन्होंने कहा कि जब एक बार जिले से रिपोर्ट आ जाएगी कि हमारे पास इंग्लिश के इतने शिक्षकों की कमी है, तो हम उसको निश्चित जो है हम वैकेंसी हमारा शिक्षा में निकलने वाला भी है, तो हम उसकी जो कमियां हैं उसको हम पूरी करेंगे, इंग्लिश के भी शिक्षक की हम भर्ती करेंगे।
विधायक जी, एक गांव से जुड़ी हुई सबसे बड़ी समस्या ये होती है प्रधानी की रंजिश। प्रधानी की रंजिश होने के बाद एक आदमी तो जीत गया, लेकिन जो हार जाता है वो वो उस जनप्रतिनिधि के जिसे प्रधान कहते हैं उसके पीछे लग के उसकी शिकायतों का दौर शुरू होता है। उन शिकायतों में एक संवैधानिक नियम यह है कि कम से कम एक शपथ पत्र पर शिकायत होनी चाहिए, लेकिन एक रुपए के कागज पर शिकायत हो जाती है। अगर शिकायत गलत साबित होती है तो शिकायतकर्ता के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती और सही साबित हो जाती है तो जनप्रतिनिधि बदनाम हो जाता है।
देखिए, आप ये जान लीजिए कि मैं समझता हूँ कि उत्तर प्रदेश में सबसे कठिन चुनाव अगर आप जान लीजिए तो ग्राम प्रधान का है। ग्राम पंचायत से कठिन चुनाव कहीं का होता नहीं है और इस चुनाव में बड़े प्रतिद्वंदता रहते हैं और बहुत बवाल होते हैं, मार झगड़े, बहुत तरीके की बातें होती हैं, जाति समीकरण इसी में अपना सब लोग इसे आया करते हैं। तो कुल मिला जुला के होता क्या है कि बारह बीस बीस बाईस बाईस पच्चीस पच्चीस एक एक गांव में कैंडिडेट होते हैं। आप ज़रा सोचो कि एक ग्राम सभा में आ, कुल तीन हज़ार पैंतीस सौ का पॉपुलेशन होता है। अगर मैं घर की संख्या में जोड़ दूं तो मुश्किल से दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, कहीं कहीं सौ सौ गांव के घर के आ, होते हैं। तो अगर आप देखिए तो पच्चीस तीस अगर कैंडिडेट हो गया तो मेरे समझ से दो घर छोड़ के तीसरा घर जो है प्रधानी के चुनाव में लड़ रहा है। मैंने देखा है कई गांव में भाई भाई चुनाव लड़ रहे हैं, एक ही परिवार के जो है अलग विलग होके उनके पांच घर बन गए, पांचों में से एक ही प्रधानी लड़ रहे हैं। तो होता क्या है कि जो चुनाव जीत जाता है तो जो हारता है वो उनके हर कामों पे निगाह गड़ा के रखता है। और मैं नहीं कहूँगा, मैं शिकायत नहीं कर रहा हूँ, लेकिन प्रधान भी कहीं दूध के धुले नहीं हैं और खामियां, चूँकि हम जनप्रतिनिधि हैं, जब हम लोग क्षेत्र में निकलते हैं तो सबसे ज़्यादा समस्या अगर किसी की सुनाई पड़ती है तो ग्रामीण अंचल में प्रधानों की शिकायतें सुनने को मिलती है। उसमें विशेषकर यह सुनने को मिलती है कि प्रधान जो है वो एक पक्षीय काम करता है, जो उसके चुनाव में उसका समर्थन किया है उसका तो काम कर रहा है, जो उसका समर्थन नहीं किया है उसका वो काम नहीं कर रहा है। मैं यह समझता हूँ कि किसी भी जनप्रतिनिधि को चुनाव जीतने के बाद वो सबका जनप्रतिनिधि है, उसको सबको एक समान दृष्टि से देखना चाहिए। जैसा हमारी सरकार का लक्ष्य है सबका साथ और सबका विकास, उसी तरीके से उस ग्राम प्रधान को भी सबके साथ और सबके विकास के तहत काम करना चाहिए। लेकिन ये दुर्भाग्य की बात है कि ग्राम सभा में इतने कंपटीशन ज़्यादा है कि वहाँ सबका साथ सबके विकास पर काम ना कर करके वो अपने वोटर का काम करते हैं और जिसके चलते विसंगतियाँ फैलती हैं और आपसी मनमुटाव फैलते हैं और वैचारिक मतभेद खत्म होते हैं और आपस में प्रतिद्वंदता बढ़ती है, रोज की रोज शिकायतें जाती हैं।
कंपटीशन ज़्यादा हो
ऐसा नहीं कि वो शिकायतकर्ता का मैं उसको मैं निगलेक्ट करूंगा, और शिकायतकर्ता गलत शिकायत भी नहीं करता है, उसकी शिकायतों में दम भी होता है। कई जगह हम लोग भी शिकायत करते हैं, उस पर कार्रवाई भी कराते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एक ग्रामीण अंचल का तो यही राजनीति है, गांव का तो यही राजनीति है, ये तो होता रहेगा।
हमारे चैनल के माध्यम से ग्राम पंचायतों के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, बहुत बड़ा आपने एक क्वेश्चन किया है और क्वेश्चन के साथ साथ एक बहुत बड़ी बात आपने रखा है कि ग्रामीण अंचल के लिए संदेश। मेरा तो सबसे पहले संदेश है कि अधिकतर बीमारियां मैंने देखा है ग्रामीण अंचल में होती हैं और उसका सबसे बड़ा जो कारण होता है वह जो है स्वच्छता होती है। मैं तो सबसे अपील करूंगा आपके चैनल के माध्यम से कि हमको अपने घर के अगल बगल, अपने आस पास सफाई अवश्य रखना चाहिए। कूड़ा करकट जो है एक जगह कहीं पर एकत्रित करना चाहिए। और उन ग्राम प्रधानों से भी मैं निवेदन करूंगा कि जो कूड़ा करकट लोग इकट्ठा करें, एक जगह इकट्ठा करके उसको गड्ढे में डाल करके उसको जो है उसका नष्ट किया जाए। उसको जब कूड़ा करकट नहीं रहेगा, हर घर में सफाई रहेगी तो सबसे स्वच्छता रहेगी। तो मेरा ये मानना है कि सबसे पहले हम स्वस्थ रहेंगे, स्वच्छता हमको स्वस्थ रखेगी। और दूसरा मेरा एक ये कहना है आपके चैनल के माध्यम से मैं निवेदन करूंगा कि विकास में मैं उन सभी ग्रामवासियों से निवेदन करूंगा कि कोई बाधा ना बने। अगर किसी का जरा सा नुकसान हो रहा है और विकास उससे हो जा रहा है तो वह विकास सबके लिए है, ना कि एक व्यक्ति के लिए है। हमको आपस में भाईचारा बना के रखना चाहिए। गांव का विकास, आपका विकास, सबका विकास, ये बहुत ही आवश्यक है। और हमको आपस में स्नेह प्रेम रखना चाहिए, मिल के काम करना चाहिए, स्वच्छ रहना चाहिए। अपने बच्चों को इससे एक अच्छी हम सीख दे सकते हैं। बच्चों के अंदर अगर हम एक दूसरे से सम्मान से बात करेंगे, प्रेम रखेंगे, बवाल नहीं करेंगे तो वो सीख हमारे बच्चों को मिलेगी। तो मैं समझता हूँ आने वाली पीढ़ी में बहुत बड़ा स्नेह और प्रेम बढ़ेगा। और जो हमारा एक संकल्प है, हमारी सरकार का संकल्प है, हम चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में रामराज हो और किसी के बीच में कोई कटुता ना हो, किसी प्रकार का कोई वैचारिक मतभेद ना हो, सिर्फ सिर्फ यहाँ विकास की बात हो, चाहे वो ग्रामीण अंचल हो, चाहे वो शहर हो, हर जगह सिर्फ विकास की बात हो। तो अगर ये सब जो मैंने कहा है, हमारे जो भी आपके माध्यम से जो भी हमारी बातों को ग्रामीण अंचल के चाहे जिस समाज के लोग हों, चाहे जिस तबके के लोग हों, जो भी ये सुन रहे हों, मैं उनसे ज़रूर हाथ जोड़ के ये अपील करूंगा कि हम लोग आपसी जो मतभेद है उसको भुला करके सब लोग आइए एक साथ चलें और एक साथ चल के उस उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने का जो सपना है हमारे मोदी जी का, योगी जी का, उसको साकार करें।
तो ये थे जौनपुर से भारतीय जनता पार्टी के विधायक रमेश चंद्र जी और इनके इनका मानना है कि अगर हमें अच्छे से रहना है, गांव की तरक्की करनी है तो हम लोगों को मिलकर रहना होगा, सारे मतभेद भुलाने होंगे और हम उम्मीद करेंगे कि गांव की समस्याओं को लेकर विधायक जी विधानसभा में भी आवाज़ उठाते रहेंगे और गांव के विकास में अपना पूरा योगदान देंगे। अजय प्रताप सिंह, ABPS NEWS, लखनऊ।